Ninth September to the point the Hindu analysis में आपका स्वागत है। बिफोर स्टार्टिंग the discussion, जैसे हम uh, इसको कंटिन्यू कर ही रहे थे, तो आपने पहले एक क्वेश्चन का आंसर देना है प्रीलिम्स का, ठीक है। कंसिडर द फॉलोइंग फैक्टर्स, और ये 2012 का प्रीवियस ईयर क्वेश्चन है और इसमें पहला है rotation of the earth, number two air pressure and wind, और number three density of ocean water, number four revolution of the earth. ये इनमें से कौन से फैक्टर्स है जो इन्फ्लुएंस करते हैं ओशियन करंट्स को? One and two, one two three, one and four, two three four, तो आपने इसमें से बताना है, ठीक है जी। तो जो करेक्ट आंसर है आपको पता है तो आपने कमेंट सेक्शन में बताना है, और अगर इसकी डिटेल भी आप डाल सकते हो थोड़ी बहुत, तो अगर किसी बच्चे को नहीं पता होगी तो उनके लिए एक बेटरमेंट हो जाती है, बंदा पढ़ लेता है और उसको पता चल जाता है, ठीक है जी। चलिए नेक्स्ट चीज़ की बात करते हैं। देखिए पहली जो न्यूज़ है वो रिलेटेड है जी एस टू के साथ में, एक अच्छी न्यूज़ है और ये इंटरनेशनल रिलेशंस के हमारे पार्ट में आती है, और इसमें हमें जो क्वेश्चन पहले भी कई बार पूछा गया है वो आ जाता है मैप का, मैप रिलेटेड और we can say location related कई बार जो क्वेश्चन है वो पूछा जाता है, ठीक है। तो इसमें जो आप देख ही रहे हो कि किस तरह से इसमें जो हेडलाइन है वो क्या बनी हुई है यहाँ पे कि India and China troops disengage at LAC friction point in Ladakh. तो इंडिया और चाइना दोनों ने ये डिसाइड किया है कि हम धीरे धीरे जो पॉइंट है point fifteen in Gogra hot spring area जो कि ईस्टर्न लद्दाख में है, उसमें से वो अपना जो एंड कर रहे हैं जो कि स्टैंड ऑफ चल रहा था सिंस मई 2020, ठीक है। आपको याद होगा कि कोरोना के टाइम पे जब लॉकडाउन था तो उस टाइम पे तो बहुत ही ज़्यादा एक तरह से हो रही थी चीज़ें, तो मई 2020 से ये चीज़ चल रही है और आज ये ख़त्म होने जा रही है। और ये मूव कब आया है? जब एससीओ की जब मीटिंग है उज्बेकिस्तान में होने जा रही है, उसके बाद में हमें ये चीज़ देखने को मिल रही है कि ये मूव हमें यहाँ पे देखने को मिला। नंबर थ्री यहाँ पे हमें क्या देखने को मिलता है कि जो लीडर्स हैं वो भी 2019 के बाद में, या फिर हम बोले कि 2019 में लास्ट टाइम मिले थे, अप्रैल 2020 के बाद में वो मिले ही नहीं, ठीक है। अप्रैल 2020 के बाद में उन्होंने उनकी कभी मीटिंग ही नहीं हुई because of this friction only. तो अभी हम मैप को समझने की कोशिश करेंगे ताकि लोकेशन का क्वेश्चन लास्ट टाइम जैसे आया था तो अगर उस तरह का कोई क्वेश्चन आता है तो आप उसको अटेम्प्ट कर पाओ अच्छे वे से। सो नंबर वन यहाँ पे क्या है, पहली चीज़ कि ये ये वाला जो एरिया है आपको ये वाला area, this is line of LOC जो कि हमारी एग्रीमेंट के अंडर हुई हुई है, ठीक है, और हमने यहाँ पे सीज फायर किया हुआ है। और ये हो गया पाकिस्तान ऑक्यूपाइड कश्मीर, मतलब जो कंट्रोल्ड बाय पाकिस्तान और claimed by India. India claim करता है इस चीज़ को, लेकिन अभी के लिए जो कंट्रोल है वो पाकिस्तान कर रहा है इस चीज़ को, ठीक है जी। फिर उसके बाद में आपको ये दिख रहा होगा, इसको हम बोलते हैं गिलगिट बाल्टिस्तान। अब इसी के जस्ट ऊपर एक वैली है जिसका नाम है शक्सगम वैली, और ये एरिया क्या है, ये एरिया पाकिस्तान ने चाइना को दे दिया था। और ये भी एरिया इंडिया क्लेम करता है कि इंडिया कहता है मेरा एरिया है, लेकिन ये चाइना को एज अ गिफ्ट पाकिस्तान ने प्रोवाइड किया। उसके बाद में this area is Siachen glacier, ठीक है, और इसके बारे में तो आपको पता ही होगा कि ये area controlled by India, claimed by Pakistan. Pakistan बोलता मेरा है, लेकिन कंट्रोल अभी ये इंडिया कर रहा है क्योंकि उसके कब्जे में अभी। फिर उसके बाद में अगर हम यहाँ पे बात करते हैं, This is the Jammu and Kashmir, ठीक है, ये वाला एरिया हो गया, यहाँ पे जम्मू एंड कश्मीर वाला, ये सारा एरिया लद्दाख वाला हो गया। और उसी में हमें ये देखने को मिलता है कि हमारी ये जो ईस्टर्न साइड है तो यहाँ पे अक्साई चिन आपको देखने को मिलेगा, जो कि चाइना कंट्रोल करता है, लेकिन ये क्लेम है इंडिया ने। तो चाइना ने जब वॉर हुई थी उस टाइम पे ये जो एरिया हमारे से ले लिया था, और ये this is the lake which is very famous कि इसका कुछ एरिया हमारे पार्ट में आ जाता है, ये वाला जो एरिया है कुछ के एरिया हमारे इंडिया में आता है और कुछ एरिया उसका जो चाइना क्लेम करता है एरिया को उसमें चला जाता है। और इस लेक का नाम है पेंगोंग सो लेक, ठीक है, पेंगोंग सो लेक। तो ये चीज आपने यहाँ पे याद रखनी है। So this is the map, ठीक है, तो आपने याद रखना है किसके साथ में क्या लग रहा है, किसके साथ में क्या नहीं लग रहा। मैं आपको बता दूं ये वाली जो लाइन है this is LAC, line of actual control. और लाइन ऑफ एक्चुअल कंट्रोल हमने कभी भी कभी भी किसी भी एग्रीमेंट में, ना इंडिया ने ना चाइना ने कभी भी किसी एग्रीमेंट के तहत नहीं बनाई। तो इसी वजह से जो चीज़ें हैं वो अभी अनसॉल्व्ड है। कभी इंडिया वाले उधर वाली साइड पे जाते हैं, कभी इंडिया वाले, कभी चाइना वाले उधर वाली साइड पे आ जाते हैं। तो चाइना बोलता कि अभी तक लाइन डिसाइडेड नहीं है, और इसी वजह से ये जो चीज़ें हमें देखने को मिलती हैं, ठीक है जी। तो ये चीज़ आपने याद रखनी है। तो ये आज की हमारी पहली न्यूज़ थी। आई होप आपको ये जो लोकेशन वाली चीज़ें हैं वो आपको याद रहेंगी, और ये बड़ी इंपॉर्टेंट है, इसको याद रखना है हमने। नंबर टू यहाँ पे आता है ये वाली चीज़ जी एस टू की, ठीक है, ये क्या है, longest reigning monarch UK Elizabeth two dead, ठीक है। तो जो एलिजाबेथ टू है जो कि लॉन्गेस्ट जिन्होंने मोनार्की की है, तो वो 96 इयर्स की एज में उनकी डेथ हुई है, ठीक है। तो अभी प्रिंस चार्ल्स टू मुझे लगता है जो है, आई थिंक जो काफ़ी यंग बोले जा रहे हैं, या फिर अभी पता चलेगा, अभी यहाँ पे मैंने इतना ज़्यादा पढ़ा भी नहीं, लेकिन कहीं पे और पढ़ा था, तो वहाँ पे देखने को मिल रहा है कि ये चीज़ कि उसके इनके बाद में वो आएंगे। सो ये मोनार्क 1926 टू 2022 ये रहे, और इनकी एज इतनी थी 96 इयर्स, और ये मोनार्की इन्होंने की है, ठीक है। अब नंबर थ्री जो हमारी न्यूज़ है एक्सट्रीमली इंपॉर्टेंट, हमने कल भी न्यूज़ ये डिस्कस की थी कि सुप्रीम कोर्ट ईडब्ल्यूएस जो कोटा है उसको दोबारा से जो चीज़ है वो क्वेश्चन कर रहा है या फिर एग्जामिन करेगा। तो उसके जो बीच में जो क्वेश्चन है, मेन क्वेश्चन जो हम बोलना बोलेंगे या फिर मेन जो चीज़ें अगर हम यहाँ पे बोले, तो पहली तो वो बात करेंगे एक चीज़ के रिगार्डिंग। वो कहते हैं कि हमने यहाँ पे बात करनी है कि ये जो टेन परसेंट कोटा आप दे रहे हो, क्या ये बेसिक स्ट्रक्चर को वॉयलेट तो नहीं कर रहा। नंबर टू उन्होंने चेक करना है फिफ्टी परसेंट वाली चीज़ को, ठीक है, कि फिफ्टी परसेंट का जो दिया गया था। नंबर थ्री जो इंदिरा साहनी केस में जो चीज़ें थी, क्या उसके साथ में वो रिलाई कर रहा है ये चीज़ या नहीं कर रही। तो अगर नहीं करेगी तो मे बी इसको बंद किया जा सकता है, मे बी इसको रोका जा सकता है, या फिर सुप्रीम कोर्ट कुछ और भी बोल सकती है। तो सुप्रीम कोर्ट इसको एग्जामिन करने के लिए तीन चीज़ों को मेन रख रही है। नंबर वन मैंने आपको अभी बताया टेन परसेंट, जो कोटा आपको प्रोवाइड किया गया है तो वो basic structure, number two fifty percent, number three यहाँ पे आ जाता है इंदिरा साहनी केस, ठीक है। तो ये हमारी आज की तीसरी न्यूज़ होगी, जी एस टू की ये न्यूज़ है जी, उसी से रिलेटेड है। फिर आगे हमारी न्यूज़ आती है, ये बहुत इंपॉर्टेंट है और इस तरह के index you can use in the mains. अगर आप मेंस देने जा रहे हो और या फिर आपका आपने प्रीलिम्स देना है, इन चीज़ों के लिए बड़ी इंपॉर्टेंट बन जाती है ये चीज़। और इंपॉर्टेंट कैसे देखते हैं, पहली चीज़ जो इंडिया का रैंक है वो 132 आया है और ये जो रैंक है वो आया किसमें, ह्यूमन डेवलपमेंट इंडेक्स में, एच डी आई में। ह्यूमन डेवलपमेंट इंडेक्स में जो इंडिया का रैंक है वो 132 है, ठीक है, 132 है ह्यूमन डेवलपमेंट इंडेक्स में इंडिया का रैंक। इंडिया का रैंक अगर 132 आया ह्यूमन डेवलपमेंट इंडेक्स में तो आउट ऑफ कितना है, 191। सो आउट ऑफ 191 जो इंडेक्स में रैंक आ रहा है वो 132 है। और ये पहली बार हुआ है कि जो हमारा स्कोर है वो कम हुआ और in the three decades first time हमारा जो रैंक है वो ऊपर जा रहा है, मतलब हमारा जो पोजीशन है डेवलपमेंट की वो कम हो चुकी है, गिर गई है। फिर उसके बाद में अगर हम यहाँ पे बात करें तो इसको रिलीज कौन करता है, और ये मैं आपको बता दूं ये ग्लोबल ट्रेंड है बिकॉज ऑफ द कोविड, ठीक है, ये भी चीज़ याद रखनी है। ऐसा नहीं कि अकेले इंडिया में हो रहा है कि बिकॉज ऑफ द कोविड ये, ये एक जो ट्रेंड है वो वर्ल्ड वाइड है। अभी अगर हम बात करें तो ये रिलीज कौन करता है, UNDP, United Nation Development Programme. This is extremely important for the prelims purpose. और इसके तीन डायमेंशन रहते हैं और चार इंडिकेटर हैं। थ्री डायमेंशन कौन कौन से हैं? पहली चीज long and healthy life, number two education और number three decent standard of living. चार इंडिकेटर इसके पाए जाते हैं यहाँ पे। नंबर वन है life expectancy at birth, number two mean years of schooling, number three expected years of schooling and number four is the gross national income per capita, ठीक है, जीएनआई पर कैपिटा। तो चार इसके हमारे इंडिकेटर हो गए, four indicators are there and three are the dimensions. So please remember this, ठीक है, ये चीज आपने याद रखनी है। और ये हमारी आज की फोर्थ न्यूज थी, ठीक है, जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है। इंडेक्स जो है वो फेवरेट रहते हैं, कई बार यूपीएससी डायरेक्ट पूछ लेता है प्रीलिम्स में और कई बार हम देखते हैं कि इसको पूछा जाता है इन दी मेंस। मेंस में पूछा नहीं जाएगा, मेंस में हम लिख सकते हैं इसको, ठीक है। तो अभी आगे देखते हैं, why was West Bengal left out of talks with Bangladesh. यहाँ पे जो वेस्ट बंगाल है, जितनी बार भी कोशिश की है तीस्ता वाटर डिस्प्यूट को सॉल्व करने की, तो ये बीच में बोल देते कि हमें तीस्ता वाटर डिस्प्यूट सॉल्व नहीं करना। मे बी इसी वजह से उन्होंने नहीं बुलाया। अगर नहीं बुलाए तो ममता बनर्जी नाराज हो चुके हैं और उन्होंने बोला खेला हो गई कुछ करके। 2024 में वो कहते हैं कि भाई बीजेपी के पास 100 सीट्स नहीं आएंगी, 100 से ज़्यादा सीट नहीं आएंगी। उसका रीज़न क्या है? उसका रीज़न है वो कहते हैं हमारे साथ सारे हैं, नीतीश कुमार, ये अखिलेश यादव हो गए, हेमंत सोरेन हो गए, ये सारे हम, हम एक दूसरे के साथ कनेक्टेड हैं और आप इस चीज़ को अभी रीगेन नहीं कर पाओगे बिकॉज के आप वो कहते हैं कि आपकी जो बोल सकते हैं कि जो चीज़ है वो ख़त्म होनी स्टार्ट हो जाएंगी अभी। नेक्स्ट जो चीज़ है, हमने कल भी इसको डिस्कस किया था और ये चीज़ आपने याद भी रखनी है भाई।
कि जो राजपथ है is a symbol of slavery erased, ठीक है, पीएम। तो जो पहले नाम था राजपथ, अब उसका नाम रख दिया गया है कर्तव्य पथ, ठीक है, कर्तव्य पथ उसका नाम रखा है। तो बस इतना सा एक चेंज आया और ये चेंज आपने याद रखना है कि किस तरह से और क्यों। मैंने आपको पहले ही बता दिया कि सिंबल ऑफ स्लेवरी था, ब्रिटिशर्स के टाइम से चल रहा था, इसी वजह से उसका जो चीज़ है उसको चेंज कर दिया गया। सो, आज के फ्रंट पेज पे काफ़ी आई थिंक न्यूज़ थी, 1 2 3 4 5 6, तो 6 चीज़ें हमने डिस्कस की हैं। सारी चीज़ें थोड़ी थोड़ी डिस्कस करने वाले थे, जो डिटेल में करनी थी वो डिटेल में हमने की। नेक्स्ट पेज की तरफ अगर हम चलें, नेक्स्ट चीज़ जो हमने आज डिस्कस करनी है वो है रिलेटेड टू भितरकनिका। मैं आपको पहले बता देता हूँ, भितरकनिका उड़ीसा में, तो उड़ीसा में भितरकनिका के रिगार्डिंग है, इको सेंसिटिव जोन्स को लेकर है, जहाँ पे जाना मना है, कुछ काम करना मना है। लेकिन भितरकनिका के बारे में हमें डिटेल में पता होना चाहिए क्योंकि प्रीलिम्स के लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। नंबर 1, ये सेकंड लार्जेस्ट मैंग्रोव फॉरेस्ट है इंडिया का और एक रामसर साइट है। नंबर 2, ये भितरकनिका नेशनल पार्क भी बनाया था इन 1988। भितरकनिका लोकेटेड है कहाँ पे? In the estuary of Brahmani, Baitarani, Dharma and Mahanadi river system. ये आपको उड़ीसा के केंद्रा केंद्रापड़ा डिस्ट्रिक्ट में देखने को मिलेगा। फिर आगे अगर हम यहाँ पे बात करते हैं, ये उड़ीसा का one of the finest biodiversity hotspot है, ठीक है, फेमस है मैंग्रोव के लिए, माइग्रेटरी बर्ड्स के लिए, टर्टल्स के लिए, एस्चुरिन क्रोकोडाइल्स के लिए, काउंटलेस क्रीक्स के लिए। और अगर हम यहाँ पे बात करें, जो 70% ऑफ द कंट्रीज एस्चुरिन और सॉल्ट वाटर जो क्रोकोडाइल है वो आपको यहाँ पे देखने को मिलेगा। प्रोटेक्टेड हम अगर एरियाज की बात करते हैं तो इसके अंदर प्रोटेक्टेड एरियाज कौन कौन से आ जाते हैं? Bhitarkanika national park, Bhitarkanika wildlife sanctuary और गहीरमथा मैरीन सेंचुरी। देखो ये ये जो इन्फॉर्मेशन है, ये जो फैक्ट्स है आपको याद रखने पड़ेंगे, बड़े इंपॉर्टेंट हो जाते हैं, बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है जी, इसको याद रखने प्रीलिम्स के लिए। River Brahmani, river in north eastern Odisha state, ठीक है, और ईस्टर्न इंडिया, ये फॉर्म होती है by the confluence of Sankh and south south Kol river in southern Bihar state, और ब्राह्मणी फ्लोज फॉर 300 माइल्स। ये जो uh, मतलब साउथ साउथ और साउथ ईस्ट uh, मतलब ये, ये जो एरिया है महानदी एरिया, ठीक है, सो इसके नदर्न ब्रांचेज निकल जाती हैं और it is one of the few river that cut across the Eastern Ghats, ठीक है, and it has formed a minor gorge at Rengali where a dam has been built. ये चीज़ जो लास्ट वाला पॉइंट है ये बहुत इंपॉर्टेंट है, इसको आपने याद रखना अच्छे वे से। नेक्स्ट चीज़ की तरफ चलेंगे। जो नेक्स्ट चीज़ आज हमने डिस्कस करनी है, ये देखिए, पहली मैं आपको बता दूं कि एडिटोरियल में पहली तो ये पॉलिटिक्स के रिगार्डिंग है, दिस इज प्योर पॉलिटिक्स, ठीक है, तो हमारे काम का नहीं है obviously. Number 2, the outline of an essential global pandemic treaty, ये भी कुछ बहुत ज़्यादा काम का नहीं है। Number 3 again politics, number 4 again politics, discovery of Congress. तो आज की डेट में, मतलब आज 9 SEPTEMBER में कोई एडिटोरियल ऐसा नहीं जो कि हमारे पढ़ने के लायक हो, ठीक है। तो यहाँ पे जो मैंने डेटा भी देखा तो डेटा में भी जो चीज़ें हैं वो बहुत ज़्यादा कुछ खास नहीं थी। पीएमएलए को लेकर और यूएपीए को लेकर था, मतलब उन चीज़ों के ऊपर है जो मुझे नहीं लगता कि बंद होने वाली हैं, ठीक है। यूएपीए हमने बहुत मल्टीपल टाइम्स हमने डिस्कस किया है। We have discussed about the Prevention of Money Laundering Act multiple times while discussing the ED. आपको याद होगा एक ज़माना था कि भाई ईडी बहुत ज़्यादा न्यूज़ में रहता है तो हम डिस्कस करते रहते थे उसको। चलिए नेक्स्ट चीज़ की तरफ चलते हैं। नेक्स्ट चीज़ में ये भी मिड टर्म इलेक्शंस यूएसए में जब हो जाएंगे, इसका रिजल्ट आएगा तब बात करेंगे, ठीक है। तो आज जो न्यूज़ और है, एक न्यूज़ ये है कि work for development of cooperatives, जो अमित शाह हैं उन्होंने बोला है कि जो कोऑपरेटिव्स है उसके लिए काम करना चाहिए। उन्होंने यहाँ पे बोला कि जो होलिस्टिक डेवलपमेंट होनी चाहिए कोऑपरेटिव सेक्टर की, और ताकि ये कंट्रीब्यूट कर पाए इंडिया की इकोनॉमी में, जो कि डॉलर फाइव ट्रिलियन इकोनॉमी हम अगर बनाना चाहते हैं तो इसकी जो कंट्रीब्यूशन हमें लेनी ही पड़ेगी, इसका जो काम है जो हमें लेना ही पड़ेगा, ये चीज़ यहाँ पे बोली जा रही है, ठीक है जी। तो नेक्स्ट चीज़ उन्होंने यहाँ पे ये बोली कि जो कोऑपरेटिव मूवमेंट है वो स्ट्रांग थी वेस्ट में, साउथ में, ठीक है, वेस्ट और साउथ इंडिया में, लेकिन कुछ के डेवलपिंग स्टेज में रही नॉर्थ और सेंट्रल इंडिया में, लेकिन जो, जो बिल्कुल भी जहाँ पे बड़ी कम पहुंच पाई वो थी ईस्ट में और नॉर्थ ईस्टर्न स्टेट्स में। तो हमें काम करना चाहिए कोऑपरेटिव्स के लिए, कोऑपरेटिव मूवमेंट के लिए, यहाँ पे ये चीज़ बोली जा रही है। नेक्स्ट चीज़ की बात करते हैं, Nirmala links inflation state fuel taxes. हमने, मैंने कल भी बात की थी कि आप ग्रोथ जितनी मर्जी कर लो, अगर महंगाई पीक पे जाती रहेगी उस ग्रोथ का कोई फायदा नहीं है। हमने कल एग्जाम्पल भी किया था, अगर किसी ने नहीं देखा तो you can watch, ठीक है। तो निर्मला ने लिंक किया यहाँ पे, निर्मला सीतारमन, तो जैसे लिखा हो वैसे बोल रहा हूँ, निर्मला सीतारमन जी ने यहाँ पे लिंक किया इन्फ्लेशन को विद स्टेट फ्यूल टैक्सेस, कि जो स्टेट वाले हैं वो बहुत ही ज़्यादा वैट जो है वो यहाँ पे लगा देते हैं, जिसकी वजह से आ, ये जो चीज़ें हैं वो महंगी हो जाती हैं। तो यार मुझे लगता है कि यार ये ना एक्सक्यूजेज काइंड ऑफ चीज़ हो जाती है, तो इन्फ्लेशन को ऑल ओवर हमें रोकना पड़ेगा। फिर आगे अगर हम राजे बात करते हैं तो यूएसए जो वो कहता कि पाकिस्तान को मैंने जो एफ सिक्सटीन दिए थे, जो एफ सिक्सटीन दिए थे उसको रिफिट करने के लिए डॉलर फोर फिफ्टी मिलियन का पैकेज है जो यूएसए ने अनाउंस किया है। अब इस चीज़ के इससे समझ में नहीं आ रही कि वो करना क्या चाह रहा है, और इंडिया इस चीज़ पे साइलेंट और बोलेगा क्या, ठीक है, क्योंकि यूएसए को हम एक अच्छा अपना पार्टनर मानते हैं और उसको ये भी पता है कि पाकिस्तान जो है वो टिल्टेड है अभी की डेट में टुवर्ड्स the China, तो अभी वो यूएसए करना क्या चाहता है, उसकी सोच क्या है, वो बाद में पता चलेगा। और नेक्स्ट चीज़ अगर हम यहाँ पे डिस्कस करें, Naga team continues talks on constitution. आपका मेंस का क्वेश्चन अभी आ रहा है, ठीक है, और क्योंकि आज एडिटोरियल नहीं आए थे इसी वजह से मैंने नहीं दिया वहां पे, तो आज का मेंस का आपका क्वेश्चन है, briefly explain the Naga crisis along with initiatives taken to resolve the issue.
अभी हम पहले नागा के इशू के बारे में डिस्कस करते हैं कि ये स्टार्ट कैसे हुआ। पहली चीज जो नागा हिल्स थे, it was, it became part of British India in 1881। तो यहाँ पे जो नागा ट्राइब्स वाले हैं तो इनकी ये इकट्ठे हो जाते हैं और एक चीज़ बनाते हैं जिसका नाम था नागा क्लब 1918 में। साइमन कमीशन आती है 1929 में, तो उनके जो भी प्रोविजंस थी तो उन्होंने बोला नागा क्लब ने रिजेक्ट किया और उन्होंने बोला कि हमें अकेले छोड़ दो and we just want to determine ourselves, our lives, ठीक है, तो हम अपने आप, अ, अपने आप ही उसको डिटरमिन करना चाहते हैं, ठीक है जी। और नंबर 4 यहाँ पे जो क्लब है उसने बोला कि नागा नेशनल काउंसिल बननी चाहिए 1946 में। तो एक फिजो जो बंदा था, फिजो, फिजो, ठीक है, लीडरशिप थी फिजो की, तो जो नागा नेशनल काउंसिल बनती है उसने क्या किया कि नागालैंड को एक इंडिपेंडेंट स्टेट डिक्लेयर किया और 14 अगस्त 1947 में, और रेफरेंडम कंडक्ट किया मई में, और जहाँ पे रेफरेंडम में यही आया कि 99.9% जो वहाँ पे नागाज है दे जस्ट वांटेड के सॉवरेन नागालैंड। देन फिजो ने फॉर्म किया नागा फेडरल गवर्नमेंट और नागा फेडरल आर्मी। देख रहे हो, पहले नागा नेशनल काउंसिल आती है, फिर फिजो ने रेफरेंडम करवाया, देन एक चीज़ आई यहाँ पे गवर्नमेंट और नागा फेडरल आर्मी। इसका मतलब था कि ना तो हम आपकी सरकार को मानते हैं, ना आपके कानून को मानते हैं, ना आपके कॉन्स्टिट्यूशन को मानते हैं, ना ही आपकी आर्मी को मानते हैं। हमारी खुद की प्रोटेक्शन के लिए हम खुद की आर्मी बना रहे हैं, हम खुद के लिए सारा कुछ करते रहेंगे। तो ये चीज़ यहाँ पे बेसिकली बोलेगी। तो ये जो गवर्नमेंट थी इंडिया की, इन्होंने आर्मी को भेजा टू क्रश दी इंसर्जेंसी, ठीक है। तो यहाँ पे इंसर्जेंसी को ख़त्म करने के लिए उन्होंने किसको भेजा, अ, यहाँ पे आर्मी को भेजा और यहाँ पे इनेक्ट कर दिया आफ्सपा। 1975 में शिलोंग अकॉर्ड होता है जिसमें एनएनसी और NFG agreed to give up arms, मतलब नेशनल नागा काउंसिल और जो नेशनल फेडरल गवर्नमेंट बनी है उन्होंने बोला कि हम आर्म्स को छोड़ देते हैं। <clears throat> और जो ग्रुप था 140 मेंबर्स का, यहाँ पे एक मूविया करके बंदा आता है और एट दैट टाइम, अ, जो था, who was at that time in China, ठीक है, वो चाइना में थे और उन्होंने शिलोंग अकॉर्ड को मानने से मना कर दिया और उन्होंने एक नई चीज़ बना ली जिसका नाम रखा गया national socialistic council of Nagaland. मतलब जो पहले वाले लोग थे वो मान गए थे, लेकिन एक नया एक ग्रुप बन गया यहाँ पे। तो ये जो मूविया बंदा जो कि उस टाइम पे चाइना में था, आ, उसके पास में दो और बंदे थे, एक तो सबू और एक खापलांग। तो इन दोनों ने बनाया और 1988 में ये जो सोशलिस्ट काउंसिल ऑफ नागालैंड बनती है ये भी स्प्लिट हो जाती है। एक तो बनती है आईएम, और आईएम का यहाँ पे मतलब था, अ, ये मूविया, और एनएससीएन बनती है एक के से, और के से इसका मतलब था यहाँ पे खापलांग। तो अभी अगर करंटली हम बात करें तो, अ, जो एनएनसी है बिगेन टू फेड अवे, जो फीजो है वो died in London, NSC and IM can be seen as the mother of all the insurgencies. मतलब जो आईएम मतलब ये मूविया, मुइवा, सॉरी मूविया नहीं है, मुइवा, मुइवा वाली जो ये जो चीज़ बनी है यही सारी इंसर्जेंसीज करवाते हैं और ये, अ, रुक भी नहीं रहे, ये नहीं हट रहे, ठीक है। तो ये चीज़ आपने यहाँ पे प्रॉपर तरीके से याद रखनी है। चलिए नेक्स्ट चीज़ की बात करते हैं हम यहाँ पे। नेक्स्ट चीज़ जो आज हमने डिस्कस करनी है वो है रिगार्डिंग देखते हैं रिगार्डिंग मॉनेटरी टूल्स। यहाँ पे ये बोला गया है कि जो मॉनेटरी टूल्स है उनसे अकेले से जो इन्फ्लेशन है वो आप कंट्रोल नहीं कर सकते। With the monetary tools only you can not tame the inflation. आपको कुछ और चीज़ें भी यहाँ पे सूटेबल तरीके से करनी पड़ेंगी, अदरवाइज जो इन्फ्लेशन आप उसको कंट्रोल नहीं कर पाओगे। और मॉनेटरी टूल्स होते कौन से हैं, ठीक है, जैसे कि repo rate, reverse repo rate, ये सारा कुछ आ गया मॉनेटरी टूल्स के अंदर। और इसी तरह से इन्फ्लेशन को रोकने के लिए जो यूरोपियन सेंट्रल बैंक है उसने लार्जेस्ट रेट इंक्रीज किया हिस्ट्री का, जो कि इन्फ्लेशन को रोकना चाह रहा है। जैसे कि कोई भी चीज़ है, जैसे फॉर एग्जांपल रेपो रेट है या कुछ भी है, एनीथिंग, ठीक है, तो उसमें उन्होंने जैसे हमारे यहाँ पे रेपो रेट रहते तो यहाँ पे उन्होंने जो रेट है उसको क्या कर दिया, यहाँ पे इंक्रीज कर दिया, और बिकॉज ऑफ दिस यहाँ पे ये जो चीज़ें हैं वो होनी स्टार्ट हो जाती हैं, ठीक है जी। तो इन्फ्लेशन इससे मे बी कंट्रोल हो जाएगी, मे बी, क्योंकि बहुत सारे फैक्टर्स रहते हैं इन्फ्लेशन को कंट्रोल करने के लिए। उसी वजह से ये चीज़ बोली भी जा रही है कि only monetary tools are not enough to tame the inflation, right. तो ये एक चीज़ यहाँ पे आपने याद रखनी है। तो आज के newspaper में इतना ही। आगे आने वाली अपडेट्स के लिए आप हमारा जो चैनल है उसको सब्सक्राइब कर सकते हैं। थैंक यू सो मच, और कल को मिलते हैं दोबारा से। Till the time revise your notes. Thank you, bye bye.